तो बेटा क्वेश्चन नंबर फोर है, a gas pipe is 14 metre long. जो पाइप है 14 मीटर लंबा है। Find the cost of the nickel plating on the outer surface of the pipe at the rate of 50 rupees per square metre. तो जो बेटा गैस का पाइप होता है ना, ये भी सर्कुलर cylinder शेप में होता है, और ये जो पाइप होगा ना, ये बिल्कुल इसका ऊपर जो टॉप होगा वो भी इसका खुला होता है, ओपन होता है, और इसका बॉटम भी ओपन हो, होगा। तो इसका जैसे उन्होंने इसका रेट बता दिया है कि इसका रेट है फिफ्टी रुपीज़ पर स्क्वायर मीटर। तो स्क्वायर मीटर से भी हमें अंदाज़ा हो जाता है कि हमने इसका एरिया फाइंड करना है। जो पाइप का जो दीवारें होती है ना, ये कर्व्ड होती हैं, तो इसमें कर्व्ड surface area का फार्मूला अप्लाई करके पहले हम इसका एरिया फाइंड कर लेंगे। जब इसका एरिया आ जाएगा फिर उसकी कॉस्ट फाइंड करने के लिए उसको हम 50 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इस क्वेश्चन में देखें बेटा, इसकी जो लेंथ है या हाइट है वो 14 मीटर है, और इसका जो डायामीटर है वो वो फोर वो 0.4 मीटर है। तो हम हमें जो क्वेश्चन में डायामीटर नहीं चाहिए होता, हमें चाहिए होता है रेडियस। तो जो रेडियस होता है ना, वो डायामीटर का हाफ कर दें तो वो इसका रेडियस बन जाएगा। इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा पॉइंट टू मीटर। तो अब इसका जो कर्व surface area है उसका फार्मूला हम लिख देते हैं, कर्व surface area. तो ये होता है टू पाई आर एच। इसकी वैल्यू रिप्लेस कर दी twenty two by seven, R की वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट टू और इसके हाइट की वैल्यू है फोर्टीन। तो बेटा अब इसको आप सेवन वन दा सेवन, सेवन टू दा फोर्टीन, तो इसको चाहे आप इस तरह से कैंसिल कर लें फिर भी ठीक है। अब इसको मज़ीद भी हम कैंसिल कर सकते हैं अगर इसका डेसिमल ख़त्म करें तो, वरना बेहतर ये होता है कि आप इसको सिंपल इनको सबको मल्टीप्लाई कर लें और एंड पे वन डिजिट के बाद डेसिमल आए तो आंसर में वन डिजिट के बाद डेसिमल लगा दें। तो बेटा इनको मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया। इसका अब हमने एक डिजिट के बाद इसका डेसिमल लगाना है, तो इसका हम एक डिजिट के बाद इसका डेसिमल लगा देंगे। ये ज़ीरो नहीं आता, वन सेवेंटी सिक्स ही आता है, तो इसका डेसिमल एक के बाद आ जाएगा। जब तो ये seventeen point six metre square. अब इसकी कॉस्ट फाइंड करनी है, जिस तरह क्वेश्चन में मैंने पूछा था find the cost of the nickel plating, इसको निकल प्लेटिंग करनी है, उसकी कॉस्ट फाइंड करते हैं। तो बेटा इसके एरिया को इसके रेट के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये बेटा आ जाएगा एट एट ज़ीरो ज़ीरो रुपीज़। तो इसमें भी क्योंकि वन डिजिट के बाद डेसिमल है तो इसके भी यहाँ पे वन डिजिट के बाद राइट साइड से डेसिमल लगा देंगे। चाहे अब आप इसको नीट करके लिख लें एट एटी रुपीज़, यहाँ पे रुपीज़ लिख लें ऐसे करके, तो ये हमारा आंसर है।